Hello friends, welcome back to Dream Garden a little wish. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम जिस प्लांट के बारे में बात करेंगे वो है Kalanchoe का प्लांट। कई लोगों से Kalanchoe का प्लांट भी कहते हैं। काफ़ी कलर्स में और वैरायटी में आपको आसानी से नर्सरी में मिल जाएगा। मेरे पास हाइब्रिड और देसी दोनों ही तरह के प्लांट हैं और सभी मैंने ज़्यादातर बाय कटिंग ही तैयार किए हुए हैं। सभी प्लांट्स इस टाइम बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। देखिए कितनी सुंदर से फ्लावरिंग हो रही है मेरे प्लांट्स पे। और ये जो प्लांट है वो एक्चुअली सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है और ये आपको पूरी ही सर्दियों में फूलों से भरा हुआ दिखाई देगा। और इसके जो फ्लावर्स हैं वो काफ़ी समय तक बने रहते हैं, तकरीबन दो तीन हफ्तों तक ये बने रहते हैं। दोस्तों वैसे तो ये प्लांट जो है वो winter season का ही फ्लावरिंग प्लांट है, लेकिन ये आपके गार्डन में हमेशा बना रहता है, एवरग्रीन प्लांट है। बात इस प्लांट की केयर की करें तो इस टाइम यानी winter season में आपको इस प्लांट की थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर करनी होती है ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा फूल दे सके। और अगर आपने इस प्लांट को साइड में कहीं रखा है तो ये सही टाइम है कि आप इसे ऐसी जगह पर प्लेस कर दें जहाँ इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा जो सर्दियों की धूप है वो मिल सके, ताकि काफ़ी बर्ड्स आएँ और खूब सारी फ्लावरिंग हो इन प्लांट्स पे। मेरे इन प्लांट्स पे आप देख सकते हैं ऑलरेडी काफ़ी सारी बर्ड्स बनी हुई हैं और फ्लावरिंग के लिए तैयार हैं ये सब प्लांट। लेकिन अगर आपके प्लांट्स में अभी बर्ड्स नहीं आई हैं या फिर बन रही हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपने प्लांट्स को एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन दे सकते हैं। जैसे आप इस टाइम इन प्लांट्स को सरसों की खली को लिक्विड फॉर्म में दे सकते हैं या फिर गोबर की खाद को जो कि फुली डिकम्पोस्ट हो आप दे सकते हो। Kalanchoe के प्लांट्स पे ही नहीं, ये आप हर winter फ्लावरिंग जो प्लांट है उन पे दे सकते हैं। इसके अलावा आप एक काम और कर सकते हैं जो कि है चाय पत्ती। जी हाँ, चाय पत्ती, चाय तो हर किसी के घर बनती है, तो यूज़ चाय पत्ती जो होती है वो अच्छी तरह से वॉश कर लें ताकि उनमें से जो दूध है, चीनी है वो अच्छे से निकल जाए। अदरक को अच्छी तरह से निकाल लें आप, फिर इसे डायरेक्ट प्लांट्स में डाल सकते हैं। इसके, इससे क्या होगा, इससे एक तो आपके फ्लावर जो प्लांट्स हैं उनमें बर्ड्स भी खूब सारी आएंगी और फ्लावरिंग भी काफ़ी होगी। और इसके अलावा अगर आप, आप ग्रीन टी का यूज़ करते हैं तो ग्रीन टी को भी आप डायरेक्टली प्लांट्स पे डाल सकते हैं। ग्रीन टी को वॉश करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। सनलाइट की बात करें तो इसे आप डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं, क्योंकि सर्दियों की जितनी ज़्यादा सनलाइट, जितनी ज़्यादा धूप मिलेगी उतना ही ये प्लांट ज़्यादा फ्लावरिंग करेगी। बात करें इसकी propagation की तो बाय कटिंग आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। एक प्लांट से ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं। मैंने भी अपने ये प्लांट जो है वो ज़्यादातर कटिंग से ही तैयार किए हुए हैं। आपके आसपास आपको कहीं भी इसकी छोटी सी छोटी कटिंग दिख जाती है तो आप अपने गार्डन में इसे ऐड ज़रूर करें। हैंगिंग बास्केट में ये प्लांट और भी सुंदर लगता है, चाहे उनमें फूल आ रहे हों चाहे ना आ रहे हों, ये बिना फूलों के भी हैंगिंग बास्केट में काफ़ी खूबसूरत लगता है।
जब भी आप इसकी कटिंग को लगाएं ना, मिट्टी हल्की सी मॉइस्ट होनी चाहिए, फिर चाहे आप इसे 10-12 दिन पानी ना भी दें तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वाटरिंग की बात करें तो जैसे कि ये सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है, सो इसके स्टेम में, लीव्स में ऑलरेडी काफ़ी सारा पानी स्टोर होता है। सो पानी इसे उतना ही दे जितनी इसको नीड हो। ओवर वाटरिंग से प्लांट ये कई बार मर भी सकता है। फर्स्ट लेयर 1 से 2 इंच तक ड्राई होने पर ही आप पानी दें। चलिए अब बात करें इसके पोटिंग मिक्स की। तो पोटिंग मिक्स की बात करें तो जैसे कि आप इसके लिए जो भी मिट्टी तैयार करें वो पोरस होनी चाहिए, सॉफ्ट होनी चाहिए, हार्ड नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसे ज़्यादा पानी पसंद नहीं है। तो जब भी आप इसके लिए मिट्टी तैयार करें उसमें कोशिश करें कि 40% रिवर सैंड, 30% गार्डन सॉइल और 30% ही कंपोस्ट ले सकते हैं। कंपोस्ट आप चाहे कोई भी ले सकते हैं, चाहे घर वर्मी कंपोस्ट, चाहे तो गोबर की खाद जो कोई फुली डिकम्पोस्ट हो। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. See you in the next video with the new plant. And till then take care, bye bye, be happy.